वेल्कम बैक टु चानल एजुकेशन एकने आप आप सुपी का स्वागत है तो अब इतक हमने जो इमेज एनहांसमेंट है तो इनहें इमेज एनहांसमेंट वो टॉपिक हमने कम्प्लिट कर लिया है और आज से हम लोग इमेज सेग्मेंटेशन देखने जा रहे हैं और जहां तक बात रहेगी हमारे नियूमेरिकल्स की तो नियूमेरिकल्स हम लोग ये पुरा कंसेप्ट क्लियर होने के बाद हम लोग नियूमेरिकल्स तो इसके पर सॉल करने वाल है तो इसकलिए मैं क्या कर रहा हूँ सबसे पहले जो थेरी पार्ट है तो थेरी पार्ट हम लोग पह मतलब कुछ अलग-अलग regions में divide कर देना तो एक process होता है कि image को divide कर देना अलग-अलग part में और फिर उसके उपर operation कर देना तो definition की साब से हम लोग देख लेते कि definition में लिखा क्या है image segmentation is defined as a term in which we divide the image in various region and we can apply some operation on it image को हमने क्या किया simply हमारे पास एक image जैसे कि मेरा हाथ जो दीख रहा है यह भी एक type का image है मैंने क्या किया मेरे को particularly regions पे कुछ operation perform करना है suppose मेरे को इसको थोड़ सा light दिखाना है इसको थोड़ा dark दिखाना है इसको pink color में दिखाना है इसको white color में दिखाना है divide करने के बाद में particular एक एक चीज़ पे operation perform करूँगा फिर से हमको collect करूँगा फिर में देखूँगा मेरे को image कैसा दिख रहा है if any discontinuities take place then that is also known as segmentation मतलब आपके पास कोई image है आप image के अंदर आपके पास suddenly कोई तो भी discontinuity आ गए discontinuity आने के जैसे हम लोग उसको भी क्या कह सकते है मतलब पुरा पुरा region divided हो जा रहा है आपका मतलब एक region अलग हो जा रहा है तो उस तरीके के चीजों को भी हम लोग क्या कह सकते है कि segmentation है तो segmentation आपको actually जब यह जो तीन detection पॉइंट दी है न तो तीन detection पॉइंट के हिसाब सापको समझ माद एक segmentation होता है क्या है तो dividing of an image in several region is called as image segmentation तो उसी को हम लोग क्या कहते है segmentation कहते है image को divide करने को okay so there are three types of image segmentation detection can be done segmentation detection को हम लोग 3 ways में detect कर सकते हैं तो 3 ways कौन कौन से आपके 3 types कौन कौन से पहला जो है आपका वह होता है point detection point detection के थुरू हम लोग क्या कर सकते है image को segment कर सकते है आगे इन उसके बाद होता है हमारा line detection मतब line के थुरू भी हम लोग पता कर सकते कि segmentation है क्या उस image में उसके बाद होता है हमारा age detection तो age detection से भी हम लोग पता कर सकते हैं कि हमारा image separate हुआ है क्या है कि नहीं हुआ है तो चलिए देख लेते हैं कि second page तो यहाँ पर हम लोग पहला जो point है वो देखने जा रहे हैं कि point detection होता है ठीक है when a discontinuity takes place in an image that just used to show point which is different from all pixel values so that type of detection we can say that is a point detection segmentation तो हम लोग उसके क्या कह सकते हैं point segmentation कह सकते हैं जैसे कि आपके पास जहापे example में 3x3 का matrix दिया गया है तो आप लोग simply इस image में देख सकते हैं कि आपको surrounding में पुरे minus 1, minus 1, minus 1 वो जो pixels की value है minus 1, minus 1 है और बीच में आपको क्या मिल रहा है एक 1, जो की सबसे अलग है तो सबसे अलग जो आपको मिल रहा है तो वो क्या होगा आपका point segmentation, तो सबसे अलग यही है न तो particularly किसी एक point पर आपको एक अलग सा एक pixel दिग्या तो उसी को हम लोग कहते है point detection वो भी टाइप का क्या है आपका point detection segmentation, right here in an image we can observe the point detection, right आपको यहाँ पर observe कर सकते है उसके बाद जो की 3 by 3 का है okay, pixel in an image which is crossing the threshold value about the intensity and just a single pixel throughout the image तो उसका बुलने का मदब वही है कि क्या हो रहा है यहाँ पर सिरफ एक point का जो threshold voltage है वो cross कर रहा है यानि इसकी intensity की value बढ़ जा रही है otherwise घड़ जाएगी, right तो जहाँ पर भी आपको intensity की value बढ़ गई खही पर या फिर घड़ जाती है तो simply और सबसे अलग दिखता है वो pixel तो उसी pixel को हम लोग कहते हैं कि point detection हुआ है वहाँ पर वो भी type का क्या होगा है segmentation हो गया, right तो उसके आजू बाजू में सारे के सारे pixels की colors रहेंगे, color के form में कर मैं बोल लूँ तो सारे के सारे same है यहाँ पर but बीच में एक ऐसा unknown person आ गया है जो की सबसे अलग है, मतलब यहाँ पर मैं बोल सकता है, सारे के सारे so we can say that the point in an image detected hence it is called as point detection तो जो भी image में हमको point detect हुआ है तो हम लोग इसको ही कहते है point detection, आपका image कुछ भी हो सकता है कैसा भी हो सकता है, बस कुछ अलग दिख गया कोई pixel अलग दिख गया, यानि क्या है point का detection वहाँ पर हो गया, right तो दूसरा हम लोग देख लेते है वह है हमारा line detection अब line detection क्या होता है तो क्या दिया है, when a discontinuity takes place throughout the image which can be present in horizontal जो कि horizontal के form बेर हैगा तो जैसे कि मैं आपको यहाँ पता दू जैसे कि यहाँ पर जो आप लोग horizontal में अगर pixels देखेंगे इधर minus 1, minus 1 है यहाँ पर 0, 0, 0 है और यहाँ पर 2, 2, 2 यानि आप horizontally जो भी pixels देखेंगे, सारे के सारे minus 1, minus 1 रहेंगे तो इसको हम लोग एक तरीके का मतलब यह एक line बना रहा है, right तो यह horizontal line बना रहा है तो कौन कौन से तरीके का हो सकता है आपके horizontal हो सकता है प्लस 45 डिगरी का हो सकता है वर्टिकल हो सकता है और minus 45 का pattern बना सकते हैं, okay तो इन चीजों का हम लोग यहाँ कहते हैं मतलब जो pixel आपको line के form में दिख जाता है line के form में अगर आपको दिखें तो उसको हम लोग कहते हैं line detection तो यहाँ पर आप लोग देखें तो यहाँ पर आपको horizontally line मिला था तो अगर suppose अगर मैं बोल लू कि यह black color है तो यह आपको पुरा पुरा black color दिखेगा यह थोड़ा सा black तो फुरा सा white है तो आपको थोड़ा सा white दिख जाएगा तो 45 degree के उपर आपको जो जितने भी पिक्सल दिख रहे है तो यह भी एक काय क्या है एक line है तो यह straight जाएगा भी हमने यहाँ पर 3 by 3 का matrix लिया है तो इसलिए हमने इतना ही दिखाया है तो इस line में diagonal के form में अगर आप लोग देखे तो 222 आपको 222 ही दिख रहा है यान यह भी एक कैसा है line है उसके बाद तिसरा अगर हम लोग देखे तो आपको यहाँ पर vertical दिख जाएगा तो यहाँ पर horizontal ही नहीं है ठीक है यहाँ पर minus 1 है यहाँ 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 पर 2 है यहाँ से एक line गई है यहाँ से line गई है उसके बाद प्लस 45 डिगरी पर हम लोग line detection करें तो यहाँ से line गई है ऐसे horizontally में ऐसे line गई है तो यह हम लोग चीजे detect कर सकते तो simply line detect कर लेना तो उसको हम लोग कहते है line detection उसके बाद क्या दिया है आपके पास पोस मेरे पास यह एक pencil है राइट पैंसिल है अब यहाँ पैंसिल है अब जो इसके edges जो आपको है तो यह क्या रहेगा उसका जितना भी यह जो इसको हम लोग कहते है edges अब यहाँ पर हम लोग क्या कर सकते edges को आप लोग शायद define कर पा रहे है define इनके साब मतलब आपको detect कर सकते कि यहाँ पर पुरा white है यहाँ पर पुरा white है यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है और उसके उपर pencil है तो आपको यह ages clear है कि हाँ pencil इतना ही बड़ा है ages इतना बड़ा है मतलब pencil इधर तक है हमारा तो simply हम लोग कहते हैं कि age detection कहते हैं age detection method is mostly used to find the object boundaries in an images तो जो भी हमारे object की जो भी boundaries रहेगी उसको find करने के लिए हम लोग क्या कहते हैं object का जो भी boundaries होता है उसके ages को find करने के लिए हम लोग age detection का use करते हैं इसके boundaries को find करने के लिए it works by detecting discontinuous in brightness तो जैसे कि आपके पास black color का यह दिख रहा था pencil और white color का paper दिख रहा है तो आप लोग simply define कर सकते कि हाँ यह paper है और यह क्या हमारा pencil तो यहाँ पर हम लोग define कर सकते कि यह हमारा pencil है बाग के हमारा paper है with the help of age और age के हिसाफ से आप लोग यह भी बदा सकते हैं कि हमारी pencil कितनी बड़ी है उसका width कितना है length कितना है यह भी simply हम लोग क्या कर सकते है define कर सकते है with the help of with the help of discontinuities in brightness age detection is used for image segmentation and data extraction in areas such as image processing, computer vision and machine vision simply हम लोग क्या करते हैं इसको segmentation, age detection को segmentation में यूज़ किया है जैसे हम लोग segmentation देख रहे है और data extraction मतलब हमको जैसे pencil है मतलब pencil ही है यह मतलब पुरा simplify करने के लिए मतलब पता करने के लिए हाँ कि यह pencil है तो हम लोग with the help of age detection के भी हम लोग object को define कर सकते जैसे कि हम मेरे पास इधर यह एक pencil है दो pen है तो अब मेरे को define करना है कि यह pen ही है बराबर मतलब मैं इसके ages को पता कर सकता हूँ उसके बाद यह pencil है इसके ages के थूँ और दिखता कैसा है तो यह pencil है उसके बाद यह black color का pen दिख रहा है आपको तो यह तीन object को identify करने के लिए उसके ages पता करें है कि हाँ यह on paper रखा हुआ है बट यह एक object है यह भी एक object है यह डायकल उसी image के अंदर present नहीं है यह भी एक object है मतलब define करने के लिए यह pencil है यह pencil है तो उसके लिए हम लोग क्या करते है एज detection का use करते हैं तो वह एक हो गया उससे बाद common age detection algorithm include sobel, canny, privit, robot and fuzzy logic method तो यह जो 3-4 method होते हैं इनका algorithm use करके हम लोग क्या करते हैं age detection पता करते हैं तो चलिए देख लेए कि simply age detection की कुछ examples की age detection कैसे होते हैं तो जो पहला वाला image आपको अगर screen पर दीख रहा है तो वह है image segmentation using sobel method तो अगर आप लोग सोbel method में अगर देखें तो पहला जो image आपको यह original image है अब इसका हमने क्या किया इसके उपर एक age detection लगाया तो age detection with the help of sobel method के हिसाफ से हमने लगाया तो आप लोग देख सकते हैं जो इधर जो आपको दीख रहा है जो car दीख रही है जो दो car दीख रहे हैं यहाँ पे tree दीख रहा है और यहाँ पर आप लोग देखे तो आपको क्या दीख रहे है ages दीख रहा है आपको यहाँ पर white दीख रहा है बाकी का पूरा पूरा term है वो पूरा पूरा आपको black ही दीख रहा है तो यहाँ पर हम लोग क्या कर रहे है हमने क्या किया है हमारे पास कुछ coins रखे हुए थे अब हमको पता करना है कि उपर design क्या बना है हमने simply photo ले लिया capture कर लिया बट यहाँ पर मेरको पाता नहीं कि उसकी design की से होगी तो simply हम लोग क्यानी मेधड का यूज करके segment age detection का यूज करके हम लोग पता कर सकते हुए उसके उपर actually design दिख जाएगा तो आपको सारे के सारे अजेस दिख रहे है जहाँ भी डिजाइन बना हुआ है तो डिजाइन के सारे के सारे आपको क्या दिख रहे हैं यहापे एज दिख रहे हैं तो यह भी एक तरीका क्या होगा एज डिटेक्शन उसके बाद जो तिसरा है तिसरा आपका है इमेज सेगमेडेशन यूजिंग फूजी लॉजिक मेथड अभी यह इमेज आपको शायद पुरा क्लियर लिना दिखे क्योंकि यह पुरा पुरा वाइट ही है बट यहापे आप लोग देख सकते हैं यहापे सबजी रखी हुई है यहापका लसुन है श्यमला मेर्च वगरा बहुत सारे सबजिया है तो उसको आप लोग यहाप पर कर सकते हैं कितने अब्यक्ट वहाँ पर हैं तो यह सिंपली आपका होता है इमेज सेग्मेंटेशन ओके तो अब इसके उपर और बी कई सारे टॉपिक्स अभी बनने वाले हैं तो आप लोग आज का यह वीडियो प्रसमज में आया होगा क्लियर हो गया होगा कि इमेज सेग कोमेंट सेक्शन में बताए और वीडियो को लाइक जरूर कर ले तो तब तेकर चलिए अलगे वीडियो में मिलते हैं थाइंक यू टेक कियर हैव नाइस दे बाई बाई